हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त विनोद कुमार कुशवाहा और आप देख रहे हैं Cine Talker चैनल। तो आज के इस वीडियो में हम See Season 2 के एपिसोड नंबर 6 की स्टोरी को आपके सामने एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए लाल बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आगे भी आपके लिए ऐसे नए कंटेंट को आपके सामने पेश करते रहें। तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए चलिए शुरू करते हैं। तो कहानी की शुरुआत पेरिस के एक खतरनाक सपने से शुरू होती है और जब हनीवा उसकी आवाज को सुनकर उसे उस सपने से जगाती है तो वो उसे बताती है कि तुम्हारी माँ और बाबा बॉस को उस मीटिंग में नहीं जाना चाहिए, जिस पर हनीवा उसे बताती है कि वो लोग पहले ही जा चुके हैं। और हनीवा के पूछने पे पेरिस उसे बताती है कि मैंने अपने सपने में खून और धोखे को देखा है। जिसके बाद हनीवा पेरिस को वहां पर रुकने को कहकर उनको इस बारे में बताने के लिए अकेले ही जाने लगती है। और जब शार्लेट उसके साथ जाने को कहती है तो हनीवा शार्लेट को मना करके घोड़े की सवारी करते हुए इस शहर को छोड़ देती है। और इधर हम ट्रिवेंटन में ईडो बॉस रेन को समझाते हुए उससे कहता है कि तुम्हें वहाँ पे जाकर सबकी बातें ध्यान से सुननी है और अगर हमारे लोग वहाँ पे कमजोर पड़ने लगे तो तुम्हें उन्हें समझाते हुए ये सुनिश्चित करना है कि वे किसी भी सूरत में इस शांति समझौते को कामयाब ना होने दे। और रेन हामी भरते हुए उससे कहती है कि मैं जानती हूँ कि रानी हम लोगों से युद्ध करना चाहती है, लेकिन शांति की कोशिश करने में कोई भी बुराई नहीं है। और ईडो बॉस उसका जवाब देते हुए उससे कहता है कि हम सिर्फ हर दिन उनके ऊपर हमला करने के बारे में ही सोचते रहते हैं, लेकिन रानी इस चीज का फायदा उठाते हुए अपनी सेना को बढ़ा रही है और इस साल मैंने बहुत से सैनिकों को पहले ही दफना चुका हूँ और इसीलिए इस सम्मेलन में तुम मेरी दूत बनकर जाओगी और दूसरे लोगों को तुम पे विश्वास तो नहीं होगा, लेकिन वो तुम्हारी बात जरूर सुनेंगे। जिस पर रेन उसे जवाब देती है कि लेफ्टिनेंट की बातें वैसे भी कोई नहीं सुनता है। और रेन का जवाब देते हुए ईडो उससे कहता है कि इसीलिए मैं तुम्हें अब कैप्टन बना रहा हूँ। और रेन को उसके स्टार देने के बाद उससे कहता है कि कभी कभी गणतंत्र की भलाई के लिए हमें सरकार के साथ खड़े होकर अपना काम करना पड़ता है और खाने का पैकेट देकर वहां से चला जाता है। और इधर हम मागरा, लॉर्ड हार्लन और बाबा बास को उस मीटिंग में शामिल होने के लिए सेना के एक छोटी सी टुकड़े के साथ जाते हुए देखते हैं और कुछ देर बाद हनीवा को उसी रास्ते का पीछा करते हुए भी देखते हैं। और इधर कोफून और टोड मिलकर ट्रेनिंग कर रहे हैं और जब कोफून बार बार उससे हार रहा होता है तो टोड उसे आंखों पे पट्टी बांधकर लड़ने को कहता है और आंखों पे पट्टी बांधने के बाद कोफून की ट्रेनिंग फिर से शुरू हो जाती है। और फिर टोड उसके साथ लड़ते हुए उसकी तलवार को दूर फेंक देता है और इस बार टोड के साथ ट्रेनिंग करते हुए कोफून का खून भी निकलता है और कोफून की हालत खराब हो जाने के बावजूद भी कोफून उसे फिर से लड़ने को कहता है, जिस पर टोड उसे कहता है कि आज की ट्रेनिंग तुम्हारी खत्म हो चुकी है। और फिर हम देखते हैं कि दोनों राज्यों के लोग मीटिंग की जगह पे पहुंच चुके हैं और फिर कैप्टन गॉसिप, कमांडर वाट्स इस बात पे सहमत होते हैं कि कैंप के बाहर दोनों राज्यों के सैनिक एक दूसरे से मिल सकते हैं और उनके अलावा जो भी शिविर के अंदर जाएगा उसे अपना हथियार शिविर के बाहर ही रखना होगा। और फिर सभी लोग एक दूसरे की जांच करते हुए अंदर जाने लगते हैं। और हम ये भी देखते हैं कि रेन के खाने को अच्छी तरह से चेक करने के बाद उसे जाने देते हैं और चेकिंग के बीच हनीवा अपने घोड़े को लेकर वहां पे पहुंच जाती है। और जब हनीवा पेरिस की बात बाबा बास और अपनी माँ से बताती है तो उसकी माँ हनीवा को समझाती है कि अगर हमने अभी इस मीटिंग को छोड़ दिया तो हम सीधे सीधे ट्रिवांटियन को युद्ध की चुनौती देंगे।
और इसकी वजह से बहुत सारे बेकसूर लोग मारे जाएंगे। और जब हनीवा बाबा बॉस से पूछती है तो बाबा बॉस उसे जवाब देते हुए कहता है कि तुम्हारी माँ अपना काम बखूबी जानती है और अगर कोई भी गड़बड़ होती है तो हम लोग नजदीक ही रहेंगे। और फिर बाबा बॉस उसे ऊंची जगह खोजकर नजर रखने को कहता है। और इधर जब कोफुन घोड़े को तैयार कर रहा होता है तो रानी केन उसके पास पहुंचकर उसे बैठाकर घुमाने को कहती है। और फिर कोफून और रानी घोड़े की सवारी करते हुए दोनों एक दूसरे के और करीब आ जाते हैं। और इधर एक शिविर में दोनों राज्यों के बीच मीटिंग शुरू हो जाती है और रेन की आवाज को सुनकर बाबा बॉस हनीवा से कहता है कि मैं इस आवाज को जानता हूँ, जिसके बाद हनीवा उससे कहती है कि ये रेन की आवाज है, उसने हमें ट्रेवांटियन से निकलने में हमारी मदद की थी। और बातचीत के दौरान मागरा उनसे कहती है कि ये समझौता तभी सफल हो सकता है जब आपकी तरफ से केंजुआ पर हुए हमले के लिए आधिकारिक रूप से आप लोग माफी मांगते हैं, जिस पर कमांडर गॉसेट उससे कहती है कि हम किसी ऐसी बात के लिए माफी नहीं मांगेंगे जिसे हमने किया ही ना हो। और इसी चीज को लेकर दोनों गुटों में बहस होने लगती है। और फिर कैप्टन गॉसेट हार्लन को बताती है कि अगर हमने कुछ भी छुपाने की कोशिश की होती तो आपके भाई के कटे हुए सर को आपको तोहफे में नहीं भेजते। और इस बात को सुनने के बाद लॉर्ड हार्लन काबू से बाहर होते हुए उसे मारने लगता है और इसी वजह से ये मीटिंग बर्खास्त हो जाती है। और जब मागरा और बाबा बॉस और लॉर्ड हार्लन अपने कैंप में आते हैं तो लॉर्ड हार्लन बातचीत करते हुए उन्हें बताता है कि अभी भी ये समझौता पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है और अपने पत्ते खोलते हुए उन्हें बताता है कि उसने ट्रेवांटियन के राजदूत स्कोप के साथ रानी मागरा की मीटिंग फिक्स की है। और उसकी बात सुनने के बाद बाबा बॉस उसे कहता है कि तुम इस मीटिंग में नहीं जाओगे, जिस पर हार्लन उसे जवाब देते हुए कहता है कि इस मीटिंग को मैंने फिक्स किया है इसलिए मैं तो जरूर जाऊंगा। और जब इस बात को लेकर दोनों में बहस होने लगती है तो मागरा उन्हें शांत करते हुए लॉर्ड हार्लन से कहती है कि आज के बाद मेरे मंजूरी के बिना तुम कोई भी मीटिंग सेट नहीं करोगे। और उससे ये भी कहती है कि हम तीनों उस मीटिंग को ज्वाइन करेंगे और अगर तुमने फिर से कोई गड़बड़ की तो बाबा बॉस अपने तरीके से तुम्हारे मुंह को हमेशा के लिए बंद कर देगा। और इधर जब रेन अपने खाने को खोलती है तो उसमें से एक चाकू निकलता है और उसे लेकर बाहर जा ही रही होती है तो रास्ते में उसकी मुलाकात हनीवा से हो जाती है। और फिर दोनों एक ऊंची बिल्डिंग में पहुंचकर एक दूसरे से बातें करने लगते हैं और बातचीत करते हुए एक दूसरे से प्रॉमिस करते हैं कि अगर उन दोनों के राज्यों में युद्ध छिड़ जाता है तो वो एक दूसरे के खिलाफ कभी भी नहीं लड़ेंगे। और हनीवा उसे गले लगाने से पहले किस भी करती है। और इधर स्कोपस के साथ मागरा की मीटिंग सक्सेसफुल रहती है। और इधर हम देखते हैं कोफुन के साथ खाना खाते हुए केन उसके साथ बेहद करीब आ जाती है और कोफुन को अपने आगोश में लेते हुए उसके साथ वही करती है जो वो पहले से चाहती थी। और जब सुबह में मीटिंग होती है तो ट्रिवांटन के लोग इस बात पे राजी हो जाते हैं कि वो लोग शांति के लिए आधिकारिक तौर पे रानी केन से माफी मांगेंगे और इसके बदले में पायान के लोग उन सीमाओं को स्वीकारेंगे जैसा कि उनके नक्शे में दिखाया गया है। और मागरा की मंजूरी के साथ ही ये शांति समझौता हो जाता है। और मीटिंग खत्म करने से पहले उनसे एक और रिक्वेस्ट करते हुए कहते हैं कि आपकी रानी को देखने वाले लोगों को अपनाने की सनक को छोड़ना होगा, क्योंकि अगर हमने उनको रहने की इजाजत दे दी तो उनके हाथों से कोई भी सीमा नहीं बचेगी और वो सब कुछ बर्बाद कर देंगे। और इस बात को सुनने के बाद रेन और मागरा दोनों सोच में पड़ जाते हैं। और इधर रेन हनीवा के कंधे पे सर रखकर बोलती है कि ये पूरा का पूरा समझौता बहुत सारे झूठ पे टिका हुआ है और ये समझौता बहुत देर तक चल नहीं पाएगा। जिस पर हनीवा उसका जवाब देते हुए कहती है कि हो सकता है इन सारे झूठ के बीच में कोई और सच्चाई छुपी हो। और फिर हनीवा और रेन बातचीत करने के बाद ऊपर जाकर बहुत ज्यादा क्लोज आ जाते हैं। और इधर जब सब लोग सो रहे होते हैं तो कुछ लोग आकर रखवाली कर रहे सैनिकों को मार डालते हैं, जिसकी वजह से बाबा बॉस की आंख खुल जाती है और फिर उनकी आहट को सुनकर उनका पीछा करने लगता है। और इधर वो लोग ट्रेवांटियन के कैंप के बाहर सो रहे लोगों को मारने लगते हैं। और फिर बाबा बॉस एक के ऊपर कूदते हुए उसे मारने की कोशिश करता है और जब वो हत्यारा उसके हाथ से बच निकलता है तो बाबा बॉस चिल्लाकर सबको आगाह करने की कोशिश करता है। और बाबा बॉस की आवाज को सुनकर रेन और हनीवा जाग जाते हैं। और दूसरा शख्स ट्रेवांटियन के कैंप में पहुंचकर कमांडर वाट्स का काम तमाम कर देता है, जिसकी वजह से दूसरा शख्स जाग जाता है। और इधर बाबा बॉस उस शख्स को पकड़कर उसका काम तमाम कर देता है। और इधर जब स्कोपस जाग जाता है तो उससे लड़ते हुए उसका काम तमाम कर देता है। और जब बाबा बॉस स्कोपस को देख रहा होता है तभी वहाँ पे रेन पहुंच जाती है और जब हनीवा पीछे से पकड़ने की कोशिश करती है तो वो उसे पकड़कर जमीन पे गिरा देती है और उसके गले पे खंजर रखकर उससे कहती है कि ये सब तुमने किया है। और हनीवा के इनकार करने के बावजूद भी रेन उसे कहती है कि तुम जानती थी कि मैं अकेले ही इसको रोक सकती थी, लेकिन मुझे ऊपर ले जाकर तुमने मेरा यूज किया है। और इतना कहने के बाद रेन अपने आंसुओं को पोंछते हुए वहां से चली जाती है और हनीवा को रोते हुए देखकर बाबा बॉस उसे गले लगा लेता है। और जब मागरा उस हथियारे के हाथ को चेक करती है तो उसे पता चलता है कि ये हत्यारा पयानवासी है। और इस बात को जानने के बाद उन लोगों को पता चल जाता है कि रानी केन इस समझौते को कभी भी करने वाली नहीं थी और ये पूरा सम्मेलन रानी केन के प्लान के मुताबिक युद्ध शुरू करने का एक जरिया था। और इधर हम देखते हैं कि रानी केन कोफुन के पास आकर फिर से अपनी चाल चलते हुए कोफुन के साथ सो जाती है। और इधर जब रानी केन बोटियां चबा रही होती है तो मागरा उसके पास आकर उसका खाना फेंक देती है। और इधर हम रेन को ईडो बॉस से बातचीत करते हुए देखते हैं और रेन ईडो बॉस को बताती है कि मुझे लगता है कि जिन लोगों ने हमारे लोगों को मारा है उन लोगों को लीड करने का काम बाबा बॉस कर रहा था। जिस पर एडो बॉस उसे जवाब देते हुए कहता है कि तो अब बाबा बॉस और उसके बच्चे रानी की तरफ से लड़ेंगे और अगर बाबा बॉस के बारे में ट्रायंगल के लोगों को पता चला तो वो मेरा सर कलम कर देंगे। जिस पर रेन उससे कहती है कि मैं उन्हें कुछ भी बताने वाली नहीं हूँ। और फिर रेन से ईडो बॉस कहता है कि वो लोग सबसे पहले तुम ही से सवाल पूछेंगे कि ऐसा कैसे हो गया कि मेरी अपनी कप्तान उस हमले से बच गई है। जिस पर रेन उससे कहती है कि तुम्हें लगता है कि मैं गद्दार हूँ और ईडो बॉस उसे जवाब देते हुए कहता है कि मुझे ऐसा बिल्कुल नहीं लगता क्योंकि मैं तुम्हें तुम्हारे बचपन से जानता हूँ, लेकिन तब भी मेरे पैरों तले जमीन खिसकती जा रही है। तो मुझे इस सवाल का जवाब जानना है कि कैसे मेरी एक अकेली कप्तान उनके हमलों से बच गई है। और ईडो बॉस के जोर देने पे पजल का एक खाना छोड़कर ईडो बॉस की मदद से उस पजल को सॉल्व करते हुए उससे बोलती है कि मैं उस जगह से इसलिए बच पाई क्योंकि मैं देख सकती हूँ। और इस चीज को जानने के बाद ईडो बॉस का मुंह खुला का खुला ही रह जाता है और ये एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टीवी सीरीज को एक्सप्लेन करते हुए, तब तक के लिए शुक्रिया।